Corona vaccine से जुड़े हुए 9 अपडेट्स आपके साथ ये वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखें। नए हो चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और साथ ही दबा दो बेल के आइकन को, ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से, यहाँ पे वीडियो अगर आप देख रहे हो, आपको पसंद आ रहा है कंटेंट, तो वीडियो को शेयर ज़रूर से करें ताकि ज़्यादा लोगों तक अपडेट्स पहुँचे। मैं every day to the point information आपके साथ बहुत ही कम समय में शेयर करता हूँ। पहला अपडेट केसेस से जुड़ा हुआ है, तो ड्रास्टिक डाउन जो है वो देखने को मिला है। 1 लाख प्लस केसेस थे, 87,000 केसेस जो है वो रजिस्टर हुआ है, 13,000 प्लस जो है केसेस का ड्रॉप देखने को मिला है, जो काफ़ी अच्छी बात है। सेकंड अपडेट जो है वो कल हमारे जो prime minister Modi ji live आए थे और अनाउंसमेंट किया था, उसी के साथ जुड़ा हुआ है। यहाँ पे अब 75% डोजेज़ जो है वो सेंटर प्रोक्योर करेगा और उसी के साथ साथ सारे स्टेट्स को इक्वली सप्लाई मिलेगा और उसके बाद जो 25% होता है वो प्राइवेट सेक्टर करेगी और उसमें जो 150 रुपीज़ एडमिनिस्ट्रेटिव चार्ज है वो रहेगा वैक्सीन के चार्ज के ऊपर, उसे अप्रूव किया गया है। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है स्पेंडिंग के साथ। तो इंडिया जो है वो ये साल में वैक्सीन के पीछे अप्रॉक्सीमेटली $6 बिलियन जो है वो स्पेंड करने वाला है, ऐसा जो है वो बताया गया है। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है मॉडर्ना के साथ। तो मॉडर्ना जो है यूरोपियन यूनियन में अप्रूवल चाहता है टीन्स के लिए जिन्हें वैक्सीन जो है वो दी जा सके। अब यहाँ पे आप लोग कहोगे कि ऑलरेडी अप्रूव्ड है, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे अप्रूव्ड है, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स में अप्रूव्ड है, अब कनाडा अप्रूव करेगा, उसी तरह से यूरोपियन यूनियन अप्रूव करेगा। तो अपडेट्स जैसे भी आएगी मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है कोविन सर्टिफिकेट के साथ। तो अगर आप फॉरेन ट्रैवल कर रहे हो तो कोविन सर्टिफिकेट को जो है वो पासपोर्ट के साथ लिंक किया जाएगा। तो क्या होगा कि इन फ्यूचर मान लो आप जा रहे हो इटली, तो इटली में जब आप वहाँ पे पहुँचोगे तो वहाँ पे जब आपका पासपोर्ट नंबर डाला जाएगा, XYZ आपका जो भी पासपोर्ट नंबर है, तो उसके बेस से उन्हें पता चल जाएगा कि आपने कितने वैक्सीन के डोजेज़ जो है वो लिए हैं, ताकि आप जो है उस कंट्री के लिए एक सेफ़ कैंडिडेट हो गए या नहीं उन्हें पता चल जाएगा। काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है और ये ज़रूरी भी है, सारी कंट्रीज़ को ये करना ही पड़ेगा। अगला अपडेट जो है वो जुड़ा हुआ है WHO के साथ। तो WHO का कहना है कि चाइना को और ज़्यादा हम फोर्स नहीं कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन के लिए, ओरिजिन के लिए। अभी तक पता नहीं चला है, लेकिन उनका ये कहना है कि अब ज़्यादा फोर्स नहीं कर सकते हैं। अगला अपडेट जो है वो दिल्ली से जुड़ा हुआ है। तो दिल्ली में जो है कल से, मतलब 7 जून से जो है वो मेट्रो को स्टार्ट किया गया था और first day, very first day के दिन जो है वो 4.5 लाख लोगों ने जो है वहाँ पे ट्रैवल किया है। अगला अपडेट बिहार से जुड़ा हुआ है। तो बिहार में लॉकडाउन एक्सटेंड होगा कि नहीं उसका डिसीजन जो है वो आज लिया जाएगा 8 जून को। सेम एज जो है तेलंगाना में लॉकडाउन एक्सटेंड होगा कि नहीं उसका डिसीजन आज जो है 8 जून को लिया जाएगा। आशा रखता हूँ आज का कोरोना वैक्सीन से जुड़ा हुआ अपडेट वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। आया है, यहाँ तक वीडियो को देखा है तो एक लाइक का बटन तो बनता है।
लाइक कर दो, वीडियो कर दो शेयर ताकि ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।